नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaryaa News, मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को थप्पड़ मारने की बात कहकर गिरफ्तार किए जाने वाले केंद्रीय मंत्री नारायण राणे को कोर्ट से जमानत मिल गई है। उन्हें अगले हफ्ते तीस अगस्त को और छह सितंबर को रायगढ़ में पेश होने को भी कहा गया। पहले कोर्ट ने राणे को चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में भेजने का आदेश दिया था, जिसके बाद अब नारायण राणे ने बुधवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए अपने दिए गए बयान का बचाव किया है। नारायण राणे ने अपने बयान का बचाव करते हुए कहा, मैंने क्या गलत कहा। राणे ने आगे जानकारी देते हुए बताया कि शिवसेना द्वारा मेरे खिलाफ दर्ज मामलों के खिलाफ आज मैंने बॉम्बे हाई कोर्ट से संपर्क किया था, जिसमें महादेव और बॉम्बे हाई कोर्ट ने मेरे पक्ष में फैसला सुनाया है। इससे पता चलता है कि देश में कानून का राज है। राणे ने कहा कि कुछ लोगों ने मेरे अच्छे स्वभाव का फायदा उठाया है, लेकिन मैं अभी इसके बारे में बात नहीं करूंगा। उन्होंने आगे बताया कि ये मेरी यात्रा पिछले सात सालों में मोदी सरकार द्वारा शुरू की गई योजनाओं और ऐतिहासिक कदमों के बारे में प्रचार करने को लेकर थी। राणे ने आगे कहा कि पी एम मोदी ने उनके निर्देश पर मैंने अपनी यात्रा शुरू कर दी थी और दो दिन का अंतराल है, लेकिन मैं परसों सिंधुदुर्ग से अपनी यात्रा एक बार फिर से शुरू करूंगा। और वहीं भारत में कोरोना खत्म अभी नहीं हुआ है। पिछले चौबीस घंटे की अगर बात की जाए तो केरल में सबसे सामने मामले आए हैं और पैंसठ फीसदी मामले सिर्फ एक राज्य केरल से ही सामने आए हैं। केरल में हालात अभी चिंताजनक बने हुए हैं। तो वहीं जानकारों का मानना है कि केरल में बढ़ते मामलों के पीछे सबसे बड़ी वजह यह है कि वहां की बड़ी आबादी संक्रमण से बची हुई है, जो अब संक्रमित हो रही है। स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी किए गए आंकड़ों के मुताबिक पिछले चौबीस घंटों में सैंतीस हजार पांच सौ तिरानवे नए कोरोना केस सामने आए, जबकि छह सौ अड़तालीस कोरोना संक्रमितों की मौत हो गई। इसमें से चौबीस हजार दो सौ छियानवे कोरोना केस सिर्फ केरल से रिपोर्ट किए गए हैं, जो कि चौबीस घंटों में सामने आए कुल मामलों का करीब पैंसठ फीसदी हिस्सा है। जानकारी के मुताबिक इसकी तीन बड़ी वजह बताई जा रही है। पहली वजह यह कि बड़ी आबादी जो संक्रमित नहीं हुई, जिसके होने की अब संभावना है। दूसरी बात यह कि अनलॉक की प्रक्रिया में कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर का पालन नहीं हुआ। तीसरी बड़ी वजह यह बताई जा रही है कि कोरोना की कनेक्टिव ट्रेसिंग और कंटेनमेंट का नहीं होना। चौथी वजह है कि हाल ही में आए हुए ये त्योहार। पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट एम्स के डॉक्टर संजय राय और आई सी एम आर की एडवाइजर और कम्युनिस्ट मेडिसिन के डॉक्टर सुनीला गर्ग दोनों का मानना है कि केरल में केस बढ़ने की वजह बड़ी आबादी कोरोना संक्रमित नहीं हुई को माना जा रहा है। हाल ही में आई एम सी आर की चौथी सीरो सर्वे में भी सामने आया कि केरल में सिर्फ चवालीस फीसदी आबादी को ही संक्रमण हुआ है। ऐसे में संक्रमण का खतरा ज्यादा है।
और इसी बीच आपको बता दें कि कोरोना की तीसरी लहर का डर और इसी के बीच अब विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भारत के लिए एक बड़ी बात कही है। मुख्य वैज्ञानिक डॉक्टर सौम्या विश्वनाथन ने कहा है कि भारत में कोरोना वायरस की स्थिति एक एंडेमिक स्टेज में जा सकती है। एंडेमिक स्टेज उस वक्त होता है जब आबादी वायरस के साथ जीना सीख लेती है, यानी वायरस के फैलाव की प्रकृति अब स्थानीय हो सकती है, जबकि पेंडेमिक में जनसंख्या का बड़ा हिस्सा वायरस की चपेट में आता है। आगे उन्होंने बताया कि भारत का आकार, आबादी की विविधता और देश के अलग अलग हिस्सों में इम्यूनिटी की स्थिति को देखते हुए ये बिल्कुल संभव है कि स्थिति इसी तरह से विभिन्न इलाकों में और विभिन्न जगहों पर उतार और चढ़ाव के साथ जारी रह सकती है। वहीं भारत की तरफ से पहली बार तालिबान और अफगानिस्तान के हालातों को लेकर एक बड़ा बयान सामने आया है, जहां chief of defence staff C D S general Bipin Rawat ने साफ तौर से कहा कि भारत को पहले से ही इस बात का अंदेशा था कि अफगानिस्तान में तालिबान का राज आने वाला है और उसके लिए भारत ने कंटीजेंसी प्लान पहले से ही तैयार कर रखा था। सी डी एस जनरल बिपिन रावत ने सार्वजनिक तौर से कहा है कि अफगानिस्तान की परिस्थितियों को लेकर भारत तैयार है और अगर वहां की परिस्थितियों का भारत पर असर पड़ता है तो उसके लिए भी भारत तैयार है। उसका मुकाबला वैसे ही किया जाएगा जैसे आतंकवाद का किया जाता रहा है। सी डी एस जनरल बिपिन रावत ने आगे बताया है कि बुधवार को राजधानी दिल्ली में ओ आर एफ द्वारा आयोजित एक वेबिनार में बिपिन रावत ने चंद बातें कही, जहां पर वेबिनार की थीम थी Indo U S partnership securing twenty first century. और इस दौरान अमेरिका के इंडो पैसिफिक कमान के commander admiral John C Aquilino भी मौजूद रहे। जनरल रावत ने आगे बताया कि हमें इस बात का अंदेशा था कि अफगानिस्तान में तालिबान आने वाला है, लेकिन इतनी जल्दी आ जाएगा इसकी उम्मीद नहीं थी। हमें कुछ महीनों के बाद आने की आशंका थी। साथ ही बता दें, जनरल रावत ने साफ तौर से कहा है कि ये तालिबान वही है जो बीस साल पहले था, लेकिन इस बार तालिबान के पार्टनर बदल गए हैं। जनरल रावत ने खुलकर नहीं बताया कि ये पार्टनर कौन है, लेकिन उसका इशारा चीन की तरफ जरूर माना जा रहा है, क्योंकि चीन तालिबान को मान्यता देने की वकालत कर रहा है। सी डी एस ने कहा कि अगर अमेरिका तालिबान के भारत के खिलाफ किसी साजिश की खुफिया जानकारी साझा करता है तो उसे ग्लोबल टेररिज्म मानकर कार्रवाई की जाएगी। सी डी एस ने अपने संबोधन में तालिबान के समर्थक देशों को भी चेतावनी दे डाली है। बढ़ेंगे अगली खबर की ओर, जहां छत्तीसगढ़ में कांग्रेस में विवाद के बीच अब राज्य के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने पार्टी नेताओं पर आरोप लगाते हुए कहा कि जो राजनीतिक अस्थिरता की कोशिश कर रहे हैं वो इसमें कभी भी कामयाब नहीं हो पाएंगे। आगे उन्होंने कहा कि मैंने पहले भी कहा था कि उनका यानी सोनिया गांधी और राहुल गांधी का जब तक आदेश है मैं इस मुख्यमंत्री के पद पर तैनात रहूंगा।
जब तक जब वो कहेंगे इस पद को त्याग दूंगा। जो ढाई साल और ढाई साल का राग अलाप रहे हैं वो राजनीतिक अस्थिरता लाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो कभी सफल नहीं होंगे। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी से मुलाकात के एक दिन बाद छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल और राज्य के स्वास्थ्य मंत्री टी एस सिंह सहदेव ने पार्टी के संगठन महासचिव के सी वेणुगोपाल के साथ भी बैठक की। सूत्रों के मुताबिक वेणुगोपाल के आवास पर उनसे दोनों नेता अलग अलग मिलने पहुंचे। साथ ही आपको बताते चले कि राहुल गांधी ने मंगलवार को बघेल और सिंहदेव के साथ एक बैठक भी की थी। बैठक के बाद कांग्रेस के छत्तीसगढ़ मामले के प्रभारी पी एल पुनिया ने इस बात से इनकार किया कि इस बैठक में नेतृत्व परिवर्तन को लेकर कोई चर्चा हुई है। उन्होंने ये भी कहा था कि छत्तीसगढ़ के सभी संभागों के विकास पर चर्चा हो रही है। और इसी बीच पंजाब कांग्रेस अध्यक्ष नवजोत सिंह सिद्धू के सलाहकार की तरफ से दिए गए विवादित बयान के बाद और पंजाब में कांग्रेस में जारी सियासी उठापटक के बीच पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह से नाराज चल रहे नेताओं ने हरीश रावत से मुलाकात की है। इसके बाद हरीश रावत ने कहा कि उनसे पंजाब के चार मंत्री और तीन कांग्रेस विधायक मिलने पहुंचे। उन्होंने ये भी कहा कि उन लोगों ने अपनी चिंताओं से अवगत कराया है और कहा गया है कि वो राज्य में पार्टी की जीत को लेकर चिंतित हैं। साथ ही आपको बता दें, हरीश रावत ने आगे कहा कि उन विधायकों को मंत्रियों ने और वो लोग जो किसी के भी खिलाफ नहीं है और अगले साल जीत के लिए स्पष्ट रोड मैप के साथ जाना चाहते हैं। पंजाब कांग्रेस प्रभारी ने आगे ये कहा कि उन लोगों को राज्य और जिला प्रशासन की कार्यशैली से भी कुछ शिकायतें थी। अगर एक कांग्रेस विधायक खुद को असुरक्षित महसूस करता है और अगर वो सोचता है कि उससे प्रशासन उसके खिलाफ काम करे, उसे कमजोर कर रहा है, तो ये गंभीर चिंता का विषय है। पंजाब के मंत्रियों और विधायकों के साथ ही बैठक के बाद रावत ने आगे कहा कि पार्टी या सरकार को कोई खतरा नहीं है या फिर हमारी जीत को भी कोई खतरा नहीं है। यही लोग हमारे विजय का मार्ग प्रशस्त करेंगे, इसका समाधान किया जाएगा। वहीं उत्तराखंड सरकार ने राज्य कर्मचारियों को एक बड़ी सौगात देने का ऐलान कर दिया है। बताते चले, हाल ही में पुष्कर सिंह धामी ने एक बड़ी घोषणा की है और इस कदम से राज्य के कर्मचारियों को एक बड़ा लाभ भी होगा। मुख्यमंत्री धामी का कहना है कि केंद्र की तर्ज पर राज्य कर्मचारियों को भी अट्ठाईस प्रतिशत महंगाई भत्ता दिया जाएगा। सितंबर दो हज़ार इक्कीस से महंगाई भत्ता लागू होगा, तो वहीं महंगाई भत्ते के साथ एरियर भी दिया जाएगा, जिससे राज्य के एक लाख साठ हजार कर्मचारियों और लगभग एक लाख पचास हजार पेंशन को इसका सीधा लाभ मिलेगा। बताते चलें कि इससे पहले राज्य में सत्रह प्रतिशत तक महंगाई भत्ता दिया जाता था। सदन के भीतर उपनेता विपक्ष कारण करण मल्होत्रा ने पुलिसकर्मियों के ग्रेड पे से जुड़े हुए मसले को उठाने का भी काम किया। उसके बाद उन्होंने सरकार की तरफ से गठित की गई उप समिति के अध्यक्ष कैबिनेट मंत्री सुबोध उनियाल ने जवाब दिया कि उप समिति ने अपनी रिपोर्ट फाइनल कर दी है और जिसको सरकार के माध्यम से जारी किया जाएगा। साथ ही आपको बताते चलें कि नेता सदन मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने कहा है कि पुलिस की मांगों पर सरकार गंभीर है और कई बार पुलिस परिजनों से उनकी मुलाकात भी हो चुकी है। ऐसे में कैबिनेट की उप, उप समिति ने काफी काम किया है और सरकार राज्य सहित में जो भी होगा पुलिस कर्मियों के ग्रेड पे पर निर्णय लेगी। तो वहीं उत्तर प्रदेश प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने एक बड़ी कार्रवाई करते हुए नोएडा के इक्यावन अस्पतालों और क्लिनिक को नोटिस जारी कर दिया है। ये नोटिस अस्पतालों को कचरा निस्तारण के लिए उत्तर प्रदेश प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की अनुमति नहीं होने के कारण दिया गया है। बता दें कि उत्तर प्रदेश प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के क्षेत्रीय अधिकारी प्रवीण कुमार ने बताया कि बायोमेडिकल वेस्ट निस्तारण के लिए सभी अस्पतालों, क्लिनिकों और अन्य मेडिकल संस्थाओं को उत्तर प्रदेश प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड से प्राधिकार निर्गत किया जाता है। प्राधिकार प्राप्त करना सभी अस्पतालों के लिए और सभी क्लिनिक्स के लिए अनिवार्य होता है। कार्यालय अभिलेख फील्ड रिपोर्ट के अनुसार जिन अस्पतालों, क्लिनिकों और मेडिकल संस्थानों के पास बायोमेडिकल वेस्ट निस्तारण के लिए प्राधिकार नहीं है, वो तत्काल उत्तर प्रदेश प्रदूषण बोर्ड से मिले और इसके साथ ही नियंत्रण बोर्ड से प्राधिकार प्राप्त कर इसके लिए नोटिस जारी किया गया है। तो उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह के निधन पर शोक व्यक्त करने के बाद अब राजनीति शुरू हो गई है। बता दें, शोक व्यक्त करने पर ए एम यू कुलपति तारिक मंसूर कैंपस में उनकी निंदा होने लगी। इसको लेकर ए एम यू कैंपस में कुछ जगहों पर पर्चे भी चिपकाए गए। पर्चे किसने चिपकाए, अभी इसके बारे में जानकारी नहीं मिल पाई है। कैंपस में लगे इन पर्चों को ए एम यू प्रशासन की तरफ से हटा भी दिया गया है। दरअसल बाईस अगस्त को कल्याण सिंह के निधन पर ए एम यू के जनसंपर्क विभाग की तरफ से कल्याण सिंह के निधन पर ए एम यू कुलपति ने शोक जताया था। साथ ही इसके नाम से प्रेस नोट भी भेजा गया था और इसमें उन्होंने कहा था कि अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर तारिक मंसूर ने उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और राजस्थान के पूर्व राज्यपाल श्री कल्याण सिंह के निधन पर गहरा शोक व्यक्त किया है। अगले ही दिन ये खबर सभी स्थानीय अखबारों में छपी हुई थी, जिसके बाद कैंपस के अंदर कुछ जगहों पर पर्चे लगाए गए, जिसमें ए एम यू वी सी के इस बयान की निंदा की गई है। उस पर लिखा गया था कि किसी क्रिमिनल के लिए प्रार्थना करना भी अपराध है। वाइस चांसलर के सांत्वना शब्द उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह के लिए न केवल शर्मनाक है, बल्कि धार्मिक भावनाओं को हर्ट करने वाला है। कल्याण सिंह बाबरी मस्जिद को ढहाने में थे। इस तरह के पर्चे चिपकाने के बाद कैंपस में अब खलबली मच गई है, तो साथ ही पर्चे चिपकाने वाले की तलाश जारी है।